पूर्वी दिल्ली के ip extension में federation of group housing societies की तरफ से इंटर सोसाइटी स्पोर्ट्स टूर्नामेंट स्पार्कल का आयोजन किया गया है। इस प्रतियोगिता में 1800 से ज़्यादा बच्चे और उनके माता पिता ने भाग लिया है। ip extension के कृपाल अपार्टमेंट में स्पार्कल के तहत जूडो कराटे प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें 250 से ज़्यादा बच्चों ने भाग लिया। प्रतियोगिता में प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान पाने वाले बच्चों को मेडल देकर सम्मानित किया गया। इस मौके पर federation of group housing societies के सभी पदाधिकारी और मधु विहार थाने के एसएचओ कुमार संतोष भी मौजूद रहे। Federation of group housing societies के महामंत्री अजय गुप्ता ने बताया कि बच्चों में खेल भावना को बढ़ाने के लिए federation of group housing societies की तरफ से प्रत्येक वर्ष इंटर सोसाइटी स्पोर्ट्स टूर्नामेंट स्पार्कल का आयोजन किया जाता है। इस टूर्नामेंट में carrom, badminton, table tennis, judo, karate, volleyball, football सहित अलग अलग खेल प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है। स्पार्कल 2022-23 के आयोजन में 1800 से ज़्यादा खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया है। उन्होंने ये भी बताया कि महीने भर चलने वाले इस टूर्नामेंट का समापन 4 फरवरी 2023 को रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम फैंसी ड्रेस प्रतियोगिता के साथ होगा।
स्पार्कल 2022-23 जैसा कि आप जानते हैं सभी, इंटर सोसाइटी स्पोर्ट्स टूर्नामेंट का हमने नाम दिया है और जिसमें कि 118 ग्रुप हाउसिंग सोसाइटी जो मदर डेयरी से लेकर और मधु विहार तक फैली हैं, उनके सभी रेजिडेंट्स, बच्चे, बूढ़े सभी पार्टिसिपेट करते हैं। लगभग डेढ़ से 2000 पार्टिसिपेंट हर वर्ष इसमें भाग लेते हैं। 2001 में हमने इसको स्टार्ट किया था, जिसमें कि badminton, carrom, chess, table tennis, on the spot painting competition, judo karate और मैराथन और सांस्कृतिक कार्यक्रम, फैंसी ड्रेस शो, सभी तरीके के हमने कार्यक्रम इस बार आए, हमने डिबेट भी इसमें आयोजित की और बहुत ही अच्छा रिस्पांस इस बार हमें देखने को मिला सभी सोसाइटीज़ की तरफ से, सभी रेजिडेंट्स की तरफ से और प्रतियोगियों की तरफ से बहुत अच्छा हमें रिस्पांस मिला है। और लगभग इस बारी अभी तक हमारे पास 1800 एंट्रीज आ चुकी हैं, जबकि अभी हमारी स्पोर्ट्स मीट होनी बाकी है, जिसमें कि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं दो सौ ढाई सौ पार्टिसिपेंट्स पार्टिसिपेट करेंगे।
आयोजकों ने बताया कि स्पार्कल का मकसद बच्चों में खेल भावना को बढ़ाना, ताकि उनका मानसिक और शारीरिक विकास हो, साथ ही आपसी सहयोग की भावना भी जगे।
आज आपने देखा कि हमारे यहाँ 250-300 बच्चों ने जूडो कराटे में पार्टिसिपेट किया। इससे सिर्फ ना केवल इससे उनको सेल्फ कॉन्फिडेंस मिलता है, पर उनको एक अच्छी भावना भी आती है कि हम आपस में कैसे करें। आपने देखा होगा कि कोई असामाजिक तत्व दिखाई देते तो हम घबरा जाते हैं। अगर बच्चों को ऐसे जूडो कराटे सिखाया होगा तो उन्हें वो घबराएंगे नहीं, बल्कि दूसरों की सहायता करने के लिए भी तैयार रहेंगे हमेशा। तो इससे हमें काफ़ी अच्छा लगता है, बच्चे मोटिवेट होते हैं, बच्चों में सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है, बच्चे अच्छी तरह से अपना अपने आप को बचाव कर सकते हैं।
एक्चुअली जब ये गेम स्टार्ट हुआ, इंटर सोसाइटी का गेम जब स्टार्ट हुआ तो इसका सोल मोटिव था कि आपस में भाईचारा बढ़ाना और mentally and physically from both angle बच्चों में, बड़ों में बूढ़ों में सभी को सभी का उत्साहित करना उनको और उनको एक दूसरे से मिलाना। ये हमारा प्लेटफॉर्म जो है फेडरेशन का, ये प्लेटफॉर्म ऐसा है कि सबको जोड़ता है।